Cut. Welcome to the channel guys. पिछले वाले वीडियो में आप लोग बहुत सारा प्यार दिए। सेकेंड सर्विस के बाद हम लोग माइलेज टेस्ट का वीडियो एक भी नहीं लाए हैं, तो इसीलिए ये माइलेज टेस्ट जो कि 3rd mileage test होगा ये चैनल में, वो आप लोग के सामने ला रहा हूँ। और इसके लिए मैं ये बॉटल यूज़ कर रहा हूँ। ये 750 का है और ये 300 का है, मतलब 1 लीटर 50 ml का पूरा पेट्रोल होगा। तो चलो हम लोग वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और किसी बिना देरी के हम लोग पेट्रोल को निकालते हैं बाइक से। ये जैसे कि आप देख सकते हो ये 2 लीटर का बॉटल है। इसमें आगे सबसे पहले पेट्रोल आगे हम लोग भरेंगे, फिर उसके बाद ये जो छोटे वाले बॉटल है उसमें भरेंगे। और पेट्रोल नहीं गिर रहा है तो जितना तक हम लोग निकाल सके उतना तक तो निकाले हैं। और एक बार ट्राई करूँ फिर, चलो और तो शायद निकल नहीं रहा है। सो गाइज अभी आप जैसे कि देखे हो पूरा पेट्रोल हम लोग जितना निकाल सकते थे निकाल लिए। ये 2 लीटर का बॉटल है तो इसमें बस इतना ही पेट्रोल बचा है। अब मैं आपको मीटर दिखाता हूँ, मीटर में क्या दिखा रहा है। सबसे लास्ट वाला जो बार है पेट्रोल का वो पूरा ब्लिंक कर रहा है, तो मतलब थोड़ा सा पेट्रोल इसमें बचा हुआ है। तो वो पेट्रोल को भी हम लोग जब रास्ते से आएंगे तो उसको भी खाली करेंगे। खाली करने के बाद फिर हम लोग ये 2 बॉटल से पेट्रोल भरेंगे, मतलब 1 लीटर पेट्रोल भरेंगे, फिर उसके बाद टेस्ट करेंगे। तो चलो आगे देखते हैं। तो चलो अब बढ़ते हैं डायरेक्ट रोड पे। एक काम करता हूँ, मैं ट्रिप को भी रीसेट कर लेता हूँ तो पता चल जाएगा कि ये पेट्रोल कितना किलोमीटर तक चल सकता है जितना बचा हुआ है। ये रहा trip 1। So guys trip meter reset हो चुका है। अब हम लोग डायरेक्ट अब इसको चलाएंगे और देखेंगे कि जितना पेट्रोल बचा है वो कितना किलोमीटर तक चल सकता है, उसके बाद फिल करेंगे। सो गाइस अभी हम लोग 3.5 किलोमीटर कर चुके हैं, 5.7 किलोमीटर कंप्लीट कर चुके हैं, 10.8 मतलब 11 किलोमीटर हम लोग चलने वाले हैं।
पेट्रोल कब खाली होगा यार, शाम हो चुका है। इसके बाद हम लोग को 1 लीटर का टेस्ट भी करना है, तो इसके लिए यार लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करो। इतना मेहनत से वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों के लिए। देख रहे हो पूरा रात हो चुका है और ये रही वो गाड़ी। एक्चुअली पेट्रोल ख़त्म हुआ था उस जगह, उधर एक मोड़ है उधर ख़त्म हुआ था जहाँ अभी रेड कलर का कार है। अभी एक बार ट्राई करते हैं चलाने का, देखते हैं चलता है कि नहीं। नहीं चल रहा है। ये हम लोग जो सुबह भरे थे 2 लीटर का, इसके बाद ये वाला जो बॉटल में आप देख रहे हो पेट्रोल, ये एक्चुअली हम लोग बीच में एक मैकेनिक के पास गए थे, क्यों पेट्रोल अभी तक ख़त्म नहीं हो रहा है बोल के, क्योंकि हम लोग तो उतना एक्सपर्ट नहीं है कि पेट्रोल टैंक से निकाल दे वो पाइप से, तो इसीलिए मैकेनिक के पास गए थे और वो इतना सा निकाला। उसके बाद थोड़ा देर चलाने के बाद फिर बाइक बंद हो गया। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, 750 का जो बॉटल है और ये रहा छोटा सा नन्ना मुन्ना 300, ये दोनों को फिलअप करेंगे। फिल करने के बाद फिर वो टैंक में भरेंगे। तो चलो आगे वो करते हैं। सबसे पहले भरते हैं 750 ml वाला बॉटल को। अब इसके बाद नन्ना मुन्ना का बारी है, तो ये छोटा वाला बोतल भी भर चुका है, इसको बंद करते हैं आगे। हम लोग के पास ये बैकअप है वापस जाने के लिए, मतलब नज़दीक पेट्रोल पंप तक जाने के लिए ये बैकअप रखे हैं। अभी कितना बज रहा है?
8, 8:30 तकरीबन।
8:30 बज रहा है। हम लोग शायद किए थे 1 बजे, 1 बजे हम लोग घर से निकले थे, उसके आगे निकले थे, फिर 8:30 बज चुका है, फिर पेट्रोल खाली हुआ। अभी सोचो कि 50 किलोमीटर तक, 50 के अंदर ही होगा, तो उतना तक हम लोग को फिर टेस्ट करना पड़ेगा। तो चलो कोई नहीं, इसके लिए लेकिन लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट भी करना कि आप ये मेहनत देख के आपको कैसा लग रहा है। 750 का भर चुका है। अब हम लोग छोटा नन्ना मुन्ना इसको खाली करते हैं, अब इसको भरेंगे। चलो ये भी भर चुका है, इसको बंद कर देते हैं। 76 किलोमीटर, इसको अब हम लोग रीसेट टू 0 करेंगे, 0 हो गया। तो अब हम लोग का सफ़र इधर से स्टार्ट होता है, माइलेज टेस्ट इधर से स्टार्ट होता है।
गाइस अभी आप जैसे कि देख सक रहे हो 12:03 हो रहा है और माइलेज इधर दिखा रहा है 41.9। पिछला वाला जब हम लोग माइलेज टेस्ट किए थे तब इधर दिखा रहा था 41, तो ऑलमोस्ट हम लोग उसी माइलेज में अभी तक आ चुके हैं। 12:43 बज रहे हैं, मतलब 12:45 बज रहा है। और आपको मैं दिखाता हूँ कि अभी तक हम लोग माइलेज कितना कंप्लीट किए हैं। हाँ चल गया, 52 दिखा रहा है इधर, 52.5। एक बजने में 3 मिनट बाकी है और अभी जो ट्रिप 1 में दिखा रहा है 55.5, मतलब 55 का माइलेज अभी तक मिल चुका है। लास्ट हम लोग जब सिग्नल में खड़े थे तो उधर से लेके अभी तक इतने दूर आए हैं। मैं सोचा कि मैं अपने दोस्त के घर आऊँ और एग्जैक्ट दोस्त के घर के सामने ही मैं हूँ। और इधर आप देखो मैं इसे स्टार्ट कर रहा हूँ, फिर से एक बार ये फिर से स्टार्ट हो गया है, लेकिन स्ट्रगल कर रहा है। सेकंड सर्विस के बाद 55 का माइलेज ये हुआ। और मैं अगर रोड कंडीशन का बताऊं तो रोड कंडीशन एकदम लाइट ट्रैफिक था। ज़्यादातर हम लोग पूरा 4 या 5 गियर में ही चलाए हैं और 60 अप नहीं किए, तो इस हिसाब से मुझे 55 का माइलेज मिला है। सो गाइस अभी फिल करने का टाइम आ चुका है, लेकिन तब भी मैं और एक बार ट्राई करता हूँ, देखता हूँ कि स्टार्ट होता है कि नहीं। मुझे ज़्यादा भी ट्राई नहीं करना है क्योंकि फ्यूल पंप फिर उड़ भी सकता है। आज का तो 55 का माइलेज मिल ही चुका है, तो सेकेंड सर्विस के बाद ये बहुत ही अच्छा है कि, और हम लोग बहुत टायर्ड हो चुके हैं, मेरे गले की आवाज़ से आप समझ सक रहे हो, मेरा दोस्त भी बहुत टायर्ड हो चुका है। चलो अब फील करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।